नमस्कार दोस्तों, मैं RS Yadav स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Sant Kalam classes में। तो दोस्तों, आगामी दिनों में अनेक महत्वपूर्ण परीक्षाएं प्रस्तावित हैं, जैसे कि uppcs 2021 की प्री परीक्षा, RO ARO 2021 की प्री परीक्षा, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ लोक सेवा आयोग की अनेक परीक्षाएं इत्यादि। तो दोस्तों, इन बातों को ध्यान में रखते हुए इस चैनल पर जीएस के सभी विषयों जैसे कि paryawaran एवं पारिस्थितिकी, इतिहास, भूगोल, राज्य व्यवस्था, अर्थव्यवस्था, सामान्य विज्ञान एवं करेंट अफेयर पर एक सीरीज तैयार की जा रही है, जिसमें अति महत्वपूर्ण प्रश्न शामिल होंगे। दोस्तों, यह सीरीज परीक्षा की दृष्टि से आपके लिए अत्यधिक लाभदायक होगी। तो दोस्तों, बिना समय बर्बाद किए आइए शुरू करते हैं आज की वीडियो, जो इस चैनल की भी प्रथम वीडियो है। इसमें paryawaran के अति महत्वपूर्ण प्रश्न हैं जो परीक्षाओं में बार बार पूछे जाते हैं। तो इसका पहला प्रश्न यह है कि निम्नलिखित में से कौन सी गैस ग्रीन हाउस गैस नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सी गैस ग्रीन हाउस गैस नहीं है? Carbon dioxide, sulphur dioxide, methane, nitrous oxide. तो दोस्तों आंसर है इसका B, sulphur dioxide green house gas नहीं है। बाकी कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन और नाइट्रस ऑक्साइड ये तीनों गैसें ग्रीन हाउस गैसें हैं। दोस्तों, ग्रीन हाउस गैसें कुल 7 मुख्य हैं, तो 3 तो यही हो गया, कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन और नाइट्रस ऑक्साइड। इसके अलावा 4 दोस्तों हैं कि हाइड्रोफ्लोरोकार्बन, परफ्लोरोकार्बन, सल्फर हेक्साफ्लोराइड और नाइट्रोजन ट्राइफ्लोराइड। ये 7 मुख्य ग्रीन हाउस गैसें हैं। इसको याद रखना है दोस्तों, यहाँ से क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है। और अगला क्वेश्चन यह है दोस्तों कि वैश्विक तापमान वृद्धि में किस गैस का सर्वाधिक योगदान है? तो वैश्विक तापमान वृद्धि में जलवाष्प का योगदान सर्वाधिक है। आंसर हो जाएगा ए, जलवाष्प। इसके बाद देखिए कार्बन डाइऑक्साइड का योगदान है, इसके बाद मीथेन का योगदान है और इसके बाद ओजोन का योगदान है। तो वैश्विक तापमान वृद्धि में जलवाष्प का सबसे ज़्यादा योगदान है।
अगला क्वेश्चन है कि जलवायु परिवर्तन का कारण है ग्रीन हाउस गैसें, ओजोन परत का क्षरण, प्रदूषण, उपर्युक्त सभी। तो जलवायु परिवर्तन का कारण उपर्युक्त सभी हैं। आंसर हो जाएगा डी, उपर्युक्त सभी। जलवायु परिवर्तन दोस्तों यानी कि ग्लोबल वार्मिंग के कारण होती है। ग्लोबल वार्मिंग अगर कोई मतलब एकदम से आपसे पूछे तो दो लाइन में इसका जवाब दिया जा सकता है कि चूँकि पृथ्वी के वायुमंडल में उन गैसों की मात्रा बढ़ रही है जो ऊष्मा को ज़्यादा ग्रहण करती हैं, इसलिए पृथ्वी का तापमान बढ़ रहा है, जिसे ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं या ग्रीन हाउस इफेक्ट कहते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि कौन सा एक अपघटक नहीं है? कवक, जीवाणु, विषाणु, इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर है सी, विषाणु। विषाणु यानी वायरस अपघटक नहीं है, बाकी कवक, जीवाणु एक अपघटक हैं। तो दोस्तों अपघटक वे जीव होते हैं जो अपक्षय अर्थात सड़न की प्रक्रिया को तीव्र करते हैं, जिसके परिणामस्वरूप पोषक तत्वों का पुनः चक्रीकरण होता है। और अपघटक जीव के उदाहरण हो गए कवक, जीवाणु, गोलकृमि, प्रोटोजोआ, केंचुआ इत्यादि। और व्यवहार में दोस्तों आप देखते हैं कि कोई जानवर की मृत्यु हो जाती है तो कुछ दिन के बाद उसकी केवल हड्डियां दिखती हैं और बहुत दिन के बाद उसकी हड्डियां भी नहीं दिखती। इस घटना का श्रेय अपघटक जीवों को है। ये बहुत ही सूक्ष्म जीव होते हैं दोस्तों। और दोस्तों अगला क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है कि ऊष्मा गतिकी के किस नियम के अनुसार ऊष्मा का न तो सृजन हो सकता है ना उसे नष्ट किया जा सकता है, उसका केवल रूप परिवर्तन होता है। तो इसका दोस्तों आंसर है ए, प्रथम आंसर है ऊष्मा गतिकी के प्रथम नियम के अनुसार ऊष्मा का न तो सृजन हो सकता है ना उसे नष्ट किया जा सकता है, उसका केवल रूप परिवर्तन होता है। और दोस्तों श्रीमद् भागवत गीता में भी इसी प्रकार का विचार व्यक्त किया गया है कि आत्मा के संदर्भ में कि आत्मा का न तो जन्म होता है ना ही मृत्यु होती है, उसका केवल रूप बदलता है। तो वही है दोस्तों।
दोस्तों अगला क्वेश्चन यह है कि समुद्र में मुख्य प्राथमिक उत्पाद होते हैं समुद्री अपतृण, फाइटोप्लैंक्टन्स, समुद्री आवृतबीजी, जलीय ब्रायोफाइट्स। तो समुद्र में मुख्य प्राथमिक उत्पाद होते हैं, इन्हें फाइटोप्लैंक्टन्स कहा जाता है। आंसर हो जाएगा बी, फाइटोप्लैंक्टन्स, आंसर बी। तो दोस्तों देखिए, समुद्र में स्थित फाइटोप्लैंक्टन्स प्रकाश संश्लेषण द्वारा अपनी ऊर्जा प्राप्त करते हैं एवं पृथ्वी के वायुमंडल में उपस्थित कुल ऑक्सीजन का लगभग 90% यही उत्पादित करते हैं। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि पारिस्थितिकी तंत्र में खाद्य श्रृंखला का सही क्रम होगा। तो इसका आंसर ए है कि सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में हरे पौधे और जो घास होती हैं वो भोजन बनाती हैं, तो घास को खाया टिड्डा और टिड्डा को खाया मेंढक और मेंढक को खाया सर्प। तो एक क्रम है। फिर आया आदमी जो इन चारों को खा लिया, तो इसलिए आदमी को सर्वाहारी में रखा जाता है। तो पारिस्थितिकी तंत्र में खाद्य श्रृंखला का सही क्रम क्या होगा? आंसर है ए, घास, टिड्डा, मेंढक, सर्प। अगला क्वेश्चन दोस्तों कि विश्व मौसम विज्ञान संगठन का मुख्यालय कहाँ है? तो आंसर है बी, जेनेवा में है। और विश्व मौसम विज्ञान संगठन की स्थापना 23 मार्च 1950 ईस्वी को हुई थी, इसलिए प्रत्येक वर्ष 23 मार्च को विश्व मौसम विज्ञान दिवस मनाया जाता है। और विश्व मौसम विज्ञान संगठन यूएनओ की एक इकाई है, इसे भी ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि वर्षा की मात्रा निर्भर करती है हवा के दबाव पर, वायुमंडल में नमी पर, जल चक्र पर, तापमान पर। तो वर्षा की मात्रा निर्भर करती है वायुमंडल में नमी पर। आंसर हो जाएगा बी, वायुमंडल में नमी पर। और वायुमंडल में नमी एवं वर्षा की मात्रा का सीधा संबंध होता है, अर्थात वायुमंडल में जितनी अधिक नमी होगी उतनी ही अधिक वर्षा होगी एवं वायुमंडल में जितनी कम नमी होगी उतनी ही कम वर्षा होगी।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि भारत सरकार द्वारा भूमि क्षरण तटस्थता का लक्ष्य कब तक प्राप्त करने का रखा गया है? तो इसका आंसर है बी 2030 ईस्वी तक। तो मरुस्थलीकरण से निपटने के लिए संयुक्त राष्ट्र संघ का 14वां सम्मेलन यानी कि कोप 14 2019 में नई दिल्ली में हुआ। इस सम्मेलन में सदस्य देशों ने 2030 ईस्वी तक भूमि क्षरण तटस्थता प्राप्त करने का लक्ष्य रखा है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि नोबल गैसों में कौन सी वायु में नहीं पाई जाती है? तो आंसर है सी रेडॉन। नोबल गैसों में कौन सी वायु में नहीं पाई जाती है? आंसर है सी रेडॉन। अगला कि सर्वाधिक अस्थायी पारिस्थितिकी तंत्र कौन सा है? वन, पर्वत, मरुस्थल, समुद्र। तो सर्वाधिक अस्थायी पारिस्थितिकी तंत्र जो है समुद्र है, डी समुद्र। और समुद्र के सर्वाधिक अस्थायी पारिस्थितिकी तंत्र होने का प्रमुख कारण यह है कि समुद्र का जल खारा होता है, साथ ही उसमें घुलित ऑक्सीजन, प्रकाश एवं तापमान स्थिर रहता है, इसलिए समुद्र सर्वाधिक अस्थायी पारिस्थितिकी तंत्र है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों नंबर 13 की ग्रीन हाउस गैसों की संकल्पना किसने दी थी? ग्रीन हाउस गैसों की संकल्पना किसने दी थी? तो आंसर है C Joseph Fourier, Joseph Fourier. अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि वायुमंडल के प्राकृतिक संतुलन के लिए कार्बन डाइऑक्साइड की उपयुक्त मात्रा कितना परसेंटेज होनी चाहिए? तो आंसर दोस्तों इसका बी 0.03%, 0.03%। और विश्व मौसम विज्ञान संगठन के अनुसार पूर्व औद्योगिक काल में वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा लगभग 278 ppm, 278 ppm यानी पार्ट्स पर मिलियन थी, किंतु वर्तमान में यह बढ़कर 278 ppm से बढ़कर 408 ppm, 408 ppm हो चुकी है। यानी कि वर्तमान में 0.04% हो चुकी है, लेकिन उपयुक्त मात्रा पूछा है तो आंसर हो जाएगा बी 0.03%। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि संयुक्त राष्ट्र का मौसम परिवर्तन समझौता कब प्रभावी हुआ? तो 1994 में। आंसर ए 1994। अगला क्वेश्चन है कि पृथ्वी काल, अर्थ आवर, पृथ्वी काल का आयोजन कौन करता है? तो पृथ्वी काल का आयोजन WWF WWF करता है। आंसर हो जाएगा ए। WWF मतलब कि World Wide Fund for Nature, World Wide Fund for Nature. और World Wide Fund for Nature की स्थापना 1961 ईस्वी में हुई थी। इसका मुख्यालय ग्लैंड स्विट्जरलैंड में है और यह एक NGO अर्थात गैर सरकारी संगठन है। और पृथ्वी काल यानी अर्थ आवर में दोस्तों मार्च महीने के अंतिम शनिवार को, मार्च महीने के अंतिम शनिवार को रात 8:30 से 9:30 तक लाइट को बंद कर दिया जाता है। और 2021 के मार्च महीने का अंतिम शनिवार, 2021 के मार्च महीने का अंतिम शनिवार 27 मार्च को है, 27 मार्च को है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि क्योटो प्रोटोकॉल कब प्रभावी हुआ? क्योटो प्रोटोकॉल कब प्रभावी हुआ? तो आंसर है डी 2005 में, डी 2005 में। तो देखिए जापान के क्योटो शहर में 1997 में UNFCCC के तीसरे सम्मेलन में क्योटो प्रोटोकॉल को स्वीकार किया गया था, 1997 में। किंतु यह 8 साल बाद 97 से 8 साल बाद 2005 से प्रभावी हुआ अर्थात लागू हुआ। तो आंसर हो जाएगा कि डी 2005। क्योटो प्रोटोकॉल कब प्रभावी हुआ? 2005। और पूछ दे कि क्योटो प्रोटोकॉल कब स्वीकार किया गया? तो 1997 में और जापान के क्योटो शहर में और UNFCCC के तीसरे सम्मेलन में। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि कार्टाजेना प्रोटोकॉल का संबंध है, कार्टाजेना प्रोटोकॉल का संबंध है, तो आंसर है ए जैव सुरक्षा से, जैव सुरक्षा से, आंसर ए। और कार्टाजेना प्रोटोकॉल को सन 2000 ईस्वी में स्वीकार किया गया। कार्टाजेना प्रोटोकॉल को सन 2000 ईस्वी में स्वीकार किया, किंतु यह सन 2003 ईस्वी से लागू हुआ। स्वीकार 2000 ईस्वी में हुआ और लागू 2003 ईस्वी में हुआ। क्वेश्चन जैसा पूछे उत्तर वैसा ही देना है। अगला दोस्तों कि कार्बन क्रेडिट का दृष्टिकोण किससे शुरू हुआ? कार्बन क्रेडिट का दृष्टिकोण किससे शुरू हुआ? क्योटो प्रोटोकॉल, पृथ्वी शिखर सम्मेलन, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, G8 शिखर सम्मेलन। तो आंसर दोस्तों ए, क्योटो प्रोटोकॉल। तो क्योटो प्रोटोकॉल के तहत paryawaran में कार्बन उत्सर्जन को कम करने के लिए कार्बन क्रेडिट प्रणाली लागू की गई। और दोस्तों यह बहुत ही कार्बन क्रेडिट का कॉन्सेप्ट दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसको समझ लेना है कि कार्बन क्रेडिट के तहत एक देश के लिए अधिकतम कार्बन उत्सर्जन की मात्रा को निर्धारित कर दिया जाता है। अब अगर वह देश उस निर्धारित मात्रा से 1 मीट्रिक टन कम उत्सर्जन करता है तो उसे एक कार्बन क्रेडिट प्रदान किया जाता है। इसी प्रकार अगर वह देश जो उसके लिए निर्धारित मात्रा है उससे 2 मीट्रिक टन कम उत्सर्जन करता है तो उसे 2 कार्बन क्रेडिट प्रदान कर दिया जाता है। अब वह देश इस कार्बन क्रेडिट को अंतर्राष्ट्रीय बाजार में बेच सकता है। इसे वो देश खरीद सकते हैं जो अपनी निर्धारित मात्रा से ज़्यादा कार्बन का उत्सर्जन किए हैं। तो यही दोस्तों कार्बन क्रेडिट है, बहुत ही महत्वपूर्ण कॉन्सेप्ट है, इसे ध्यान में रखना है। और दोस्तों इस वीडियो का अंतिम क्वेश्चन कि कौन सा सही सुमेलित नहीं है, तो प्रथम विश्व जलवायु सम्मेलन 1979 सही है, प्रथम पृथ्वी शिखर सम्मेलन एजेंडा 21 सही है, पृथ्वी शिखर सम्मेलन +5 1997 यह भी सही है क्योंकि पृथ्वी शिखर सम्मेलन हुआ था 1992 में रियो डी जेनेरियो में और उसके 5 साल बाद हुआ था 2097 में, तो ये सही है। और डी इसमें गलत है, तो कौन सा सही सुमेलित नहीं है, तो आंसर हो जाएगा डी, कार्बन व्यापार मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, यह गलत है क्योंकि मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल ओजोन से है, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल ओजोन से है और कार्बन व्यापार तो क्योटो प्रोटोकॉल के तहत स्वीकार किया गया था। तो कौन सा सही सुमेलित नहीं है, आंसर है डी, कार्बन व्यापार मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, यह गलत है। तो दोस्तों आज केवल इतना ही क्वेश्चन। तो दोस्तों यह यूट्यूब पर मेरी पहली वीडियो है, इसलिए गलती होना स्वाभाविक है। अतः आपसे विनम्र निवेदन है कि आप मेरी गलतियों को कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए ताकि उन्हें सुधार कर और बेहतर प्रयास किया जा सके। तो दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एवं वीडियो लाइक को शेयर कर लीजिए, ऐसा आपसे विनम्र निवेदन है। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार, भारत माता की जय। मिलते हैं अगली वीडियो में।